हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको प्रेगनेंसी है तो आपके दिमाग में एक सवाल ज़रूर आता होगा कि मुझे सुबह उठ के क्या खाना चाहिए, क्योंकि सुबह सुबह नोज़िया, वॉमिटिंग, जी मिचलाना और जी खराब रहना और कुछ खाने की इच्छा नहीं होना, ये बहुत ही कॉमन समस्या है प्रेगनेंसी में जो हर लेडी फेस करती है। और उसी टाइम ये सलाह होती है कि आपको ये भी खाना चाहिए, वो भी खाना चाहिए। बड़ा कन्फ्यूज़न हो जाता है दिमाग में कि आखिर मुझे क्या खाना है, क्या नहीं खाना, और सुबह सुबह एटलीस्ट मैं क्या खा सकती हूँ कि जिससे मुझे उल्टियाँ थोड़ी कम हो, मेरा जी खराब नहीं हो और जिससे मैं आराम से खा भी सकूँ। तो मैं Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital, आज आपको यही बताने जा रही हूँ कि सुबह सुबह उठकर आप प्रेगनेंसी में क्या खा सकते हैं। प्रेगनेंसी में सुबह सुबह किसी किसी लेडीज़ को बहुत ज़्यादा उल्टियाँ होती है या सुबह उठते ही वॉमिटिंग हो जाती है। ये शुरू के तीन महीने में ज़्यादा होता है, तीन महीने के बाद चौथे पाँचवें महीने में ऑटोमेटिकली धीरे धीरे कम होने लगता है। तो सबसे पहली जो सलाह जब प्रेगनेंसी डायग्नोस होती है तब यही कहा जाता है कि आप बिस्तर के पास में ही बिस्किट का पैकेट रख लीजिए, मीठे बिस्किट हों, नमकीन नहीं, और उठने से पहले ही आप बिस्किट खा लीजिए, जिससे कि आपको वॉमिटिंग होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। क्योंकि दिन भर से आप खाली पेट रहते हैं, थोड़ा एसिड पेट में बनता है जिसके कारण गैस्ट्राइटिस होता है या रैचिंग होती है और जिसकी वजह से वॉमिटिंग्स होती हैं। और एक प्रेगनेंसी में हार्मोन्स का लेवल भी ज़्यादा होता है जिससे कि नोजिया बना रहता है और कुछ खाने की इच्छा नहीं होती है। बिस्किट का ब्रांड जो भी आपको पसंद हो वो खा सकते हैं, लेकिन मीठे वाले जो ग्लूकोज बिस्किट होते हैं उसमें ग्लूकोज भी होता है, तो डेफिनेटली वो आपको फ़ायदा करता है। सुबह सुबह बहुत सारी लेडीज़ को चाय पीने की आदत होती है, लेकिन जैसे ही आप खाली पेट चाय पियेंगे तो आपको गैस्ट्राइटिस ज़्यादा होगा, यानी कि एसिडिटी बढ़ जाएगी। इसलिए सुबह सुबह खाली पेट चाय और कॉफ़ी पीने की सलाह नहीं दी जाती है। आपको बहुत ज़्यादा आदत है कि चाय पीनी ही है तो आप चाय के साथ टोस्ट ले सकते हैं, बिस्किट ले सकती हैं या कुछ और मठरी टाइप की चीज़ आप ले सकती हैं, जिससे कि चाय का जो एसिडिटी वाला इफ़ेक्ट है वो थोड़ा सा कम किया जा सके। चाय में थोड़े दूध की मात्रा बढ़ाई जा सकती है, चाय में जो टी लीव्स होती हैं वो थोड़ी कम डालिए ताकि आराम से सॉफ्ट चाय आप बना के पीजिए। और कॉफ़ी भी अगर आप पीती हैं तो थोड़े हार्ड कॉफ़ी ना लेके सॉफ्ट या लाइट कॉफ़ी आप पीजिए। इसके अलावा सुबह सुबह अगर आप उठ के थोड़ा सा पानी पीती हैं जो कि थोड़ा गुनगुना हो सकता है, तो वो भी बहुत फ़ायदा करता है, क्योंकि सुबह सुबह अगर खाली पेट अगर पानी पी लेते हैं तो जितने भी बॉडी में टॉक्सिन्स बने पूरे रात भर में वो सारे क्लीन हो जाते हैं और बॉवल मूवमेंट यानी कि आपको पॉटी जाने में भी हेल्प मिलती है। इसलिए सुबह सुबह उठ के आप अच्छे से दो या तीन ग्लास पानी भी पी सकती हैं अगर आप कंफर्टेबली पी सकती हैं तो। अगर दो ग्लास तीन ग्लास नहीं पिया जाए तो एटलीस्ट वन ग्लास या हाफ एन हाफ एन ग्लास तो आप पी ही सकती हैं। इसके अलावा आप रात को बादाम भिगो के रख सकती हैं, जो सुबह उठ के आप पाँच से छः बादाम खा सकती हैं, क्योंकि भीगे हुए बादाम भी बहुत फ़ायदा करते हैं और प्रेगनेंसी में रूटीनली बादाम खाने की सलाह दी जाती है। तो आप बादाम खा सकते हैं, साथ में किशमिश खा सकती हैं और भी ड्राई फ्रूट जैसे अखरोट है, काजू है, ये भी आप आराम से खा सकती हैं। तो सुबह सुबह आप चाय कॉफ़ी को थोड़ा अवॉइड करके फ्रूट्स ले सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स ले सकती हैं, सिंपल दूध ले सकती हैं।
और आप बिस्किट, टोस्ट, ओट्स ले सकती हैं, दलिया ले सकती हैं। इसके अलावा सुबह सुबह ये कन्फ्यूज़न भी रहता है कि चाय कॉफ़ी हो गई है, आपने ड्राई फ्रूट्स भी ले लिए हैं, अब अगर आपको फ्रूट्स खाने हैं तो आप कौन से फ्रूट्स खाइए। तो फ्रूट्स के लिए जनरली ये कहा जाता है कि आप जो फ्रिज में रखे हुए फ्रूट्स हैं वो ना खाएं, क्योंकि ठंडे फल खाने से आपको खांसी ज़ुकाम हो सकता है, तबीयत ख़राब हो सकती है। इसलिए जब भी आप सुबह उठ जाएं तो फ्रूट्स को आप फ्रिज से बाहर निकाल कर रख दीजिए, जब वो नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएं तभी आपको फ्रूट्स खाने होते हैं। दूसरा, आपको खट्टे फल सुबह सुबह खाली पेट नहीं खाने होते हैं, क्योंकि खट्टे फल में एसिड होता है जो एसिडिटी को बढ़ावा दे सकते हैं। तो आप बाद में 9-10 बजे के आसपास जब नॉर्मल टेम्परेचर पर फल आ जाता है तो आप उसे खा सकते हैं। इसमें आप एप्पल ले सकती हैं, अनार ले सकती हैं और जो भी रूटीनली सीज़न के जो फल आ रहे हैं वो सारे आप खा सकती हैं। लेकिन आपको नॉन सीजनल फ्रूट्स यानी कि जो कोल्ड स्टोरेज के फ्रूट्स आते हैं वो नहीं लेने हैं। इसके अलावा आपको कच्चा पपीता नहीं लेना, कच्चा अनानास नहीं लेना है और कच्चे फलों के साथ ही आपको कच्चा मांस और कच्चा अंडा भी नहीं खाना होता है, क्योंकि ये थोड़ा सा आपको नुकसान कर सकते हैं। और जब ब्रेकफास्ट की बात आती है तो आप उसमें नॉर्मल डाइट के अनुसार आप सैंडविच ले सकती हैं, ब्रेड, ब्राउन ब्रेड ले सकती हैं, होल व्हीट ब्रेड ले सकती हैं, दलिया ले सकती हैं, पोहा, उपमा, ये आराम से रूटीनली जो भी आ, बनता है घर में वो आप खा सकती हैं। मिर्च मसाला कम डालने की सलाह दी जाती है, क्योंकि प्रेगनेंसी में थोड़ा एसिडिटी का प्रॉब्लम ज़्यादा रहता है और अगर आपको बहुत ज़्यादा नोजिया वॉमिटिंग रहता है और एसिडिटी भी ज़्यादा रहती है तो डॉक्टर आपको सुबह सुबह खाली पेट लेने की गोली की सलाह दे सकते हैं, वो लिख के भी देते हैं। तो आप सुबह सुबह उठते पहले वो खाली पेट की अगर आप गोली ले लेती हैं तो डेफिनेटली आपको एसिडिटी की संभावनाएँ कम हो जाती हैं, आपको प्रॉब्लम भी कम हो जाती है और आप खाना आराम से खा पाती हैं। इसके अलावा वॉमिटिंग कम करने के लिए और जी मिचलाने से कम करने के लिए भी मेडिसिन दी जाती है, वो भी आप सुबह उठ के खा सकती हैं, जिससे कि आपको ये प्रॉब्लम काफ़ी हद तक कम हो जाएगी और आप आराम से खाना या जो भी आपको सुबह खाना है वो खा सकती हैं। इसके अलावा आपको सुबह सुबह ऑयली फूड खाने की सलाह बिल्कुल नहीं दी जाती है, कच्ची चीज़ें कम खानी है। इसके अलावा मिर्च मसाला कम खाना है। दूध आप ले सकती हैं, लेकिन दूध को अच्छे से उबाल कर लीजिए ताकि इन्फेक्शन के चांसेस कम हो जाएं। और चाय और कॉफ़ी तो आपको बहुत ही कम लेनी है। इसके अलावा हमने हमारा दूसरा वीडियो भी बनाया हुआ है जिसमें कि पूरी प्रेगनेंसी के दौरान आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो आपको अगर पूरी प्रेगनेंसी के दौरान खाने के ऊपर समझना है तो आप हमारे उस वाले वीडियो को देख सकती है, आपको उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और भी अगर आपके इससे रिलेटेड खाने पीने से रिलेटेड सवाल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमने पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।